कहानी जंगल के एक शेर के बारे में है, जो अपनी ताकत और अधिकार के लिए जाना जाता है। जंगल में शेर ही राजा होता है, लेकिन इस जंगल में हर साल एक प्राचीन परंपरा का पालन किया जाता है, जिसमें शेरों के बीच प्रतियोगिता होती है और जो शेर विजयी होता है, उसे एक दिन के लिए जंगल का राजा बनने का मौका मिलता है। इस वर्ष की प्रतियोगिता में एक युवा और साहसी शेर को एक दिन के राजा का खिताब मिलता है। इस कहानी के माध्यम से हम जानेंगे कि कैसे एक दिन का राजा बनने का अनुभव इस शेर की जिंदगी को बदल देता है। पात्र। एक सिंह एक युवा और ताकतवर शेर, जो जंगल का राजा बनने का सपना देखता है। दो बब्बर जंगल का वर्तमान राजा, जो बूढ़ा हो चुका है लेकिन अभी भी शेरों के बीच उसका दबदबा है। तीन चेतक एक चालाक और धूर्त शेर, जो सिंह का प्रतिद्वंद्वी है और उसे हराने की योजना बनाता है। चार हाथी महावत जंगल का सबसे बुजुर्ग हाथी, जो इस प्रतियोगिता का संचालन करता है और शेरों को सही मार्गदर्शन देता है। पांच संध्या सिंह की बहन, जो उसे नैतिक समर्थन देती है और उसकी सफलता के लिए प्रार्थना करती है। कहानी का सारांश। कहानी का आरंभ जंगल की शांतिपूर्ण दिनचर्या से होता है, जहां शेर और अन्य जानवर अपनी अपनी जिम्मेदारियों में लगे हुए हैं। जंगल में हर साल शेरों के बीच एक प्रतियोगिता होती है, जिसमें जो शेर जीतता है उसे एक दिन के लिए जंगल का राजा बनने का मौका मिलता है। इस साल की प्रतियोगिता में सिंह और चेतक के बीच कड़ा मुकाबला होता है। सिंह अपनी ताकत और साहस के बल पर प्रतियोगिता जीत जाता है और उसे एक दिन के लिए जंगल का राजा घोषित किया जाता है। हालांकि उसे जल्द ही एहसास होता है कि राजा बनने के बाद उसकी जिम्मेदारियां कई गुना बढ़ गई हैं। उसे न केवल अपने दोस्तों का ख्याल रखना पड़ता है, बल्कि अपने शत्रुओं से भी निपटना पड़ता है। कहानी का विस्तार। कहानी की शुरुआत होती है सिंह के संघर्ष और उसकी तैयारी से। वह जानता है कि प्रतियोगिता जीतना उसके लिए आसान नहीं होगा, खासकर जब उसके प्रतिद्वंद्वी चेतक जैसे धूर्त शेर हों। प्रतियोगिता में सिंह अपनी सूझबूझ और साहस का परिचय देता है और अंततः जीत जाता है। राजा बनने के बाद सिंह को जंगल के कई मामलों को संभालना पड़ता है। जंगल के जानवर उसके पास अपनी समस्याएं लेकर आते हैं और सिंह को उनका समाधान ढूंढना पड़ता है। इस बीच चेतक सिंह को नीचा दिखाने की कोशिश करता है और उसके खिलाफ साजिश रचता है, लेकिन सिंह अपनी बुद्धिमानी से चेतक की चालों को नाकाम कर देता है।
जंगल में एक बड़ा संकट आता है जब एक जंगली आग जंगल में फैल जाती है। सिंह इस आग से जंगल को बचाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देता है। वह अन्य जानवरों को संगठित करता है और सभी मिलकर आग पर काबू पा लेते हैं। सिंह की इस बहादुरी को देखकर सभी जानवर उसकी प्रशंसा करते हैं। निष्कर्ष। कहानी का अंत तब होता है जब सिंह का एक दिन का शासनकाल समाप्त हो जाता है और वह फिर से एक साधारण शेर बन जाता है। हालांकि उसके दिल में संतोष है कि उसने अपने एक दिन के शासनकाल में जंगल के लिए बहुत कुछ किया है। उसे इस अनुभव से बहुत कुछ सीखने को मिला और उसे एहसास हुआ कि एक राजा का असली कर्तव्य अपने लोगों की रक्षा करना और उन्हें सुरक्षित रखना है। इस प्रकार Ek Din ka राजा sher ki kahani हमें यह सिखाती है कि राजा होना केवल ताकत और अधिकार की बात नहीं है, बल्कि जिम्मेदारी और सेवा का काम है। यह कहानी जंगल के एक शेर की है जो अपनी बहादुरी और साहस के लिए जाना जाता है। जंगल के सभी जानवर उसे सम्मान देते हैं, लेकिन इस बार की कहानी कुछ अलग है। यह कहानी बताती है कि कैसे एक दिन का राजा बनना आसान नहीं होता, बल्कि यह एक बड़ी जिम्मेदारी और चुनौती भरा काम है। पात्र। एक सिंह, एक बहादुर और युवा शेर जो जंगल का राजा बनने का सपना देखता है। दो बुजुर्ग शेर, राजा, जंगल का मौजूदा राजा जो अब बूढ़ा हो चुका है और किसी युवा शेर को राजा बनाने की सोच रहा है। तीन चेतक, एक चालाक और धूर्त शेर जो सिंह का प्रतिद्वंद्वी है और खुद राजा बनना चाहता है। चार हाथी, जंगल का सबसे बुजुर्ग और बुद्धिमान जानवर जो शेरों को सही मार्गदर्शन देता है। पांच जंगल के अन्य जानवर जैसे हिरण, बंदर, भालू जो कहानी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कहानी का सारांश। कहानी का आरंभ जंगल की शांति और सुंदरता से होता है, लेकिन यह शांति तब टूट जाती है जब बुजुर्ग शेर जंगल में नई पीढ़ी के किसी शेर को एक दिन के लिए राजा बनाने का फैसला करता है। यह परंपरा हर साल की जाती है ताकि युवा शेरों को राजा बनने के लिए तैयार किया जा सके। इस साल सिंह और चेतक के बीच मुकाबला होता है कि कौन एक दिन के लिए जंगल का राजा बनेगा। सिंह, जो ईमानदार और बहादुर है, मुकाबला जीतता है और उसे एक दिन का राजा बनने का अवसर मिलता है। हालांकि यह दिन उसके लिए आसान नहीं होता क्योंकि उसे जंगल की कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। चेतक भी सिंह को गिराने की कोशिश करता है, लेकिन सिंह अपनी बुद्धिमानी और साहस से सभी चुनौतियों का सामना करता है। कहानी का विस्तार। कहानी की शुरुआत जंगल की रोजमर्रा की दिनचर्या से होती है।
बुजुर्ग शेर अब बूढ़ा हो चुका है और वह चाहता है कि कोई युवा शेर उसकी जगह ले। इस विचार से जंगल के सभी शेर उत्साहित हो जाते हैं, खासकर सिंह और चेतक, जो इस मौके का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। बुजुर्ग शेर ने घोषणा की कि जो भी शेर इस प्रतियोगिता को जीतेगा, वह एक दिन के लिए जंगल का राजा बनेगा। प्रतियोगिता में शेरों को अपनी ताकत, बुद्धि और नेतृत्व क्षमता का प्रदर्शन करना था। सिंह ने अपनी बहादुरी और सूझबूझ से प्रतियोगिता जीती, जबकि चेतक अपनी चालाकी में फंस गया। सिंह को राजा घोषित कर दिया गया। राजा बनने के बाद सिंह को जंगल की सुरक्षा, भोजन की व्यवस्था और अन्य जानवरों के विवादों को हल करना था। पहले ही दिन एक बड़ी समस्या सामने आ गई, जंगल में पानी की कमी हो गई थी। सिंह ने हाथी से सलाह ली और उसने जंगल के पुराने जल स्रोत को फिर से खोजने का सुझाव दिया। सिंह ने बिना समय गवाए अपने साथियों को लेकर उस स्रोत की खोज की और पानी की समस्या का समाधान किया। इसी बीच चेतक ने सिंह को नीचा दिखाने के लिए एक योजना बनाई। उसने जंगल के कुछ जानवरों को भड़काया कि सिंह एक दिन के राजा के रूप में अयोग्य है और वह जंगल को सही ढंग से नहीं चला सकता। लेकिन जब चेतक की चाल नाकाम रही तो उसने सिंह के खिलाफ खुद खड़े होने का फैसला किया। चेतक ने सिंह को चुनौती दी कि अगर वह असली राजा है तो उससे मुकाबला करे। सिंह ने चेतक की चुनौती को स्वीकार किया और दोनों के बीच एक भयंकर लड़ाई हुई। इस लड़ाई में सिंह ने अपनी ताकत, साहस और नेतृत्व का परिचय दिया। चेतक हार गया और जंगल के सभी जानवरों ने सिंह की प्रशंसा की। सिंह ने चेतक को माफ कर दिया और उसे समझाया कि सच्चा राजा वह होता है जो अपनी प्रजा की भलाई के बारे में सोचे, न कि सिर्फ ताकत का प्रदर्शन करे। सिंह के एक दिन के शासनकाल में जंगल में शांति और समृद्धि लौट आई। सभी जानवर खुश थे कि सिंह ने उनकी समस्याओं का समाधान किया और उन्हें एक सच्चे राजा का अनुभव दिया। निष्कर्ष। कहानी का अंत तब होता है जब सिंह का एक दिन का शासन समाप्त हो जाता है। वह अपने अनुभव से बहुत कुछ सीखता है और समझता है कि राजा होना केवल ताकत और अधिकार की बात नहीं है, बल्कि यह एक बड़ी जिम्मेदारी है। जंगल के जानवर उसे सम्मान के साथ विदा करते हैं और बुजुर्ग शेर उसे आशीर्वाद देता है कि वह भविष्य में भी एक अच्छे राजा के गुणों को अपनाए रखे। इस प्रकार Ek Din ka Raja sher ki kahani हमें यह सिखाती है कि एक सच्चे राजा को सिर्फ ताकतवर ही नहीं, बल्कि बुद्धिमान, दयालु और न्यायप्रिय भी होना चाहिए। सिंह की यह यात्रा हमें यह भी सिखाती है कि नेतृत्व का असली मतलब अपने लोगों की भलाई के लिए काम करना है।